हेलो चिल्ड्रेन अभी आपको आपकी Sahaj Hindi Rachana की पाठ्य पुस्तक निकालनी है। हमने इसके पहले वीडियो में लेसन नंबर 28 वाक्य व्यवस्था तक पढ़ा था। तो आज हम लेसन नंबर 29 शब्दों का वाक्यों में प्रयोग पढ़ेंगे। Usage of words in sentences मतलब आपको ऐसे शब्द दिए जाते हैं कि हम इनके ऊपर वाक्य बना सकते हैं। तो देखो, अगर मैंने आपको बोला फूल फूल के ऊपर आपको एक वाक्य बनाना है तो हम क्या वाक्य बना सकते हैं? गुलाब का फूल बहुत सुंदर है। मतलब ऐसे अलग अलग वाक्य बना सकते हैं कि जिन वाक्यों में फूल वर्ड आता है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर चित्र दिए हैं और उनके नाम दिए हैं। तो उन नामों के मतलब उन शब्दों के आपको वाक्य बनाने हैं। चित्रों के नामों का वाक्यों में प्रयोग करो। तो देखो यहाँ पर चित्र दिए और उनके नाम मतलब वर्ड्स दिए। मतलब यहाँ पर देखो अभी पाठशाला। तो हम पाठशाला के ऊपर क्या वाक्य बना सकते हैं? हमारी पाठशाला बहुत सुंदर है। हमारी पाठशाला बहुत दूर है। या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि हम पाठशाला में पढ़ने जाते हैं। तो ऐसे अलग अलग प्रकार के वाक्य हम बना सकते हैं। तो अगला चित्र देखो, चिड़िया। तो चिड़िया के ऊपर हम क्या बना सकते हैं कि चिड़िया पेड़ पर अपना घोंसला बनाती है। चिड़िया आकाश में उड़ती है। या फिर चिड़िया एक सुंदर पक्षी है। अभी अगला चित्र देखो, लाल किला। तो लाल किला के ऊपर हम क्या कह सकते हैं कि लाल किला लाल पत्थर से बना हुआ है। लाल किला दिल्ली शहर में है। अभी अगला चित्र देखो, सूरज का। सूरज। तो देखो, सूरज की गर्मी से हमें पसीना आता है। सूरज की धूप बहुत तेज होती है। सूरज हमें रोशनी देता है या फिर सूरज पूरब दिशा से उगता है। अभी देखो अगला चित्र है मोर का। मोर। मोर एक सुंदर पक्षी है या फिर हम एक कह सकते हैं कि मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है।
तो अभी आपको समझ में आया होगा कि हम शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कैसे करते हैं। तो देखो अभी हमारा अगला लेसन है थर्टी, समानार्थक शब्द सिनोनिम्स। मतलब ऐसे शब्द कि जो किसी दूसरे शब्द के समान हो, मतलब उसमें समान अर्थ देने वाला होता है, वह समानार्थक शब्द कहलाता है। देखो, समान अर्थ बताने वाले शब्द समानार्थक या पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। मतलब जैसे हम सिनोनिम्स बोलते हैं समानार्थक, तो उसे दूसरा शब्द क्या है? पर्यायवाची, मतलब सेम। अभी देखो यहाँ पर चित्र दिया है और उनके नाम भी। पर्वत, तो पर्वत को हम दूसरा नाम से क्या बोलते हैं? पहाड़। सूर्य, सूरज। फूल, पुष्प। यहाँ पर देखो प को छोटे ओ की मात्रा है और ये है आधा श, मतलब ये ऐसे आधा निकाला जाता है और इसको प ज्वाइन किया है। पुष्प। दिए गए शब्दों के आगे उनका समानार्थक शब्द लिखो। अभी देखो आपको चित्र भी दिया है और उनके नाम दिए हैं, तो उनके आधार पर हमें उसका समानार्थक शब्द लिखना है। तो देखो अभी आँख, तो आँख का दूसरा मीनिंग क्या हो सकता है? नयन, न य न, नयन। अभी देखो अगला चित्र है दीपक, तो दीपक का हम दूसरे नाम से क्या जानते हैं? दिया, दी या दिया। अगला चित्र देखो अभी क्या है? किताब, किताब, तो हम इसे क्या बोलेंगे? पुस्तक। प को छोटे ओ की मात्रा दी, पु, आधा स, उसको तो ज्वाइन किया, क, पुस्तक। जब भी आप ये वर्ड्स लिखेंगे तो आपको मात्रा का ध्यान रखना है कि आप मात्रा सही दे रहे या गलत। देखो अभी मोजा, मोजा मतलब जुराबा, ज को छोटे ओ की मात्रा दी जू, र, र को आ की मात्रा दी और ये है रफार मतलब र, जुर्रा, मतलब इसमें फिर से र आता है तो ये दूसरा र ऐसे ऊपर गया है, जुर्रा बा, मोजा जुर्राबा। अभी देखो अगला चित्र है पाठशाला, तो पाठशाला के लिए हम दूसरा शब्द क्या बोलते हैं? विद्यालय। यहाँ पर भी देखो व को छोटी की मात्रा है, ये है आधा द और उसको ये जोड़ा या, य को आ की मात्रा दी या, ल य, विद्यालय।
शब्द हुआ विद्यालय, पाठशाला विद्यालय। अभी नेक्स्ट देखो, वृक्ष। वृक्ष मतलब पेड़। ड के नीचे डॉट इसलिए हम इसका उच्चारण अड़ करेंगे। पेड़। वृक्ष, पेड़। अभी नेक्स्ट देखो, चंद्र। चंद्रमा मतलब चाँद या चंद्रमा। चाँद। च के ऊपर हमने क्या दी है? चंद्र बिंदु चाँद। अभी देखो, अगला चित्र है नभ का, स्काई। तो हम इसे क्या बोलते हैं? आकाश, या फिर इसे हम गगन भी बोलते हैं। नभ, आकाश। सांप। सांप मतलब सर्प। स, र र का जो उच्चारण है वो यहाँ पर ऐसे प के ऊपर जाता है, सर्प। तो एक बार हम इसे रीड करेंगे। पर्वत, पहाड़, सूर्य, सूरज, फूल, पुष्प, आँख, नयन, दीपक, दिया, किताब, पुस्तक, मोजा, जुराबा, पाठशाला, विद्यालय, वृक्ष, पेड़, चंद्र, चाँद, नभ, आकाश, सांप, सर्प। आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद।